में अनारे मज़िदार सी रगड़ा चाट जिसके लिए यहां पर मैंने एक कप मटर ले लिया है जिसे मैं रात भर पानी में सोग करकर रखतूंगी मटर लिए थे मैं और उन्हें रात भर पानी में बिगो दिया था अब हम इसको को कर में हमने इसको ऐड़ कर दिया है ゃहाड इन इस में पानी आड़ कर दिया है एन इसको बॉलेकर लिए से पहले दे लिए बसे ते हम इसमें Noramak और हलश एď Vaid कर लेंगे 3-4 सीटी हम इसमें लगा लेंगे और उसमें यही है बॉयल हो जाएंगे देखें मटर यह बॉयल हो चुके है और तकरीबन 3 सीटी हमने इसमें लगाई थी और अच्छे से यह गल गए है अब हम इसका तड़का तयार कर लेते हैं आपर मैंने एक पैन में ओईल आड़ कर लिया है सबसे पहले इसमें मैं जीरा आड़ कर रही हूँ वन टी स्पून के करीब एक मीडियम साइज की प्याज मैंने चॉप कर ली थी वो मैंने इसमें आड़ कर दिये हलका सा हम इसको पिंक होने तक फ्राइ करेंगे ताकि जो प्याज का कच्छापन है वो दूर हो जाए देखिए प्याज हमारी हलकी गुलाबी हो गई है अब इसमें हम वन मीडियम साइज टोमैटो उसमें आड़ कर देंगे जिसे उसको भी मैंने चॉप कर लिया था एंड हलका सा हम उसको भी फ्राइ करेंगे ताकि जो टमाटर है वह थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए आफ टीस्पून इसमें मैं रेडचली पाउडर आड करूंगी और हाफ टीस्पून इसमें मैं कोरियंडर पाउडर भी आड करूंगी इससे क्या है हमारा जो हम मत्र तेयार कर रहे हैं उसमें काफी अच्छा टेस जवलाप हो जाएगा एन हाफ टीस्पून के करीब ही मैंने इसमें हल्दी आड कर दिया हमें ध्यान अखना है कि हल्दी नमक हम अल्रीडी आड कर चुके हैं तो उसी लिहास से हमें अब बैट करना होगा मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम जादा कर सकते हैं या पर वन टीस्पून के करीब मैंने बुना हुआ जीरा पाउडर मैं आड कर दिया है थोड़ा सा अब हम इसमें चाट मसाला भी आड करेंगे एन दो से तीन ही आपर मैंने हरी मिर्चे भी इसमें आड कर दी है सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करकर हम इसको हलका सब गूल लेंगे ताकि जो मसालों का कच्छा पन है वो दूर हो जाएं हलका सा पानी हम इसमें आड कर दिंगे ताकि हमारी जो मसाले हैं वो नीचे लगे नहीं तड़का हमारा तयार हो रहा है अब इसमें मैंने वन टीश्पून के करीबी चाट मसाला आड़ कर दिया है अब नमक हम अल्रीड़ी अड़ कर चुकी हैं तो यहां पर मैं ब्लैक सॉल्ट् given करूंगी वह भी मैं टेश के ह 커피षाफ से इसमें ऐड़ करूंगी तो यहां तकरिबर हाफ टीश्पून के करीब मैंने ब्लैक सॉल्ट कर दिया है अब नमक और मिर्च अपने टेश के साथसे क अब इसमें जो हमने हमारे मटर बॉयल करे थे वो में इसमें आड कर दोगी और अच्छे से भी मिसको मिक्स करकर थोड़ा सा में हरादनिया भी आड करूंगी गार्निशिंग के लिए और हरे दनिया से काफी फ्लेवर हुल भी हमारे ये मटर तयार होते हैं कितना थिक आपको रखना ही या आप अपने हिसाब से खर सकते हैं तो जो पानी हमारे मटर बॉयल करने में थोड़ा भुट बचा था वही मैंने इसमें इसमें एड किया है और एक्स्टा पानी हम स्में आड नहीं करेंगे और अब हम इसको तब तक चूख करेंगे जब तक हमारी जो कन्सिस् पुझे इतना ही थिक इसको रखना है तो यह हमारे मज़दार से मटर चाठ आप इसे बोल सकते हैं वो एकदम तयार है और चलिजी अब इसे गर्मा-गरम सर्फ करते हैं मटर हमारे एकदम तयार है और इसको आप मैं गार्निश कर लूँगी तो यहाँ पर देखें मैं प्याज आड़ कर रही हूँ थोड़ा सा महर अधनिया भी इसमें आड़ करूँगी अगर अगर आपके पास कोई और भी इंग्रीडियन आप आड़ करना चाहें आप इसमें गार्निश के लिए आड़ कर सकते है कर दो कर दो पर्बद दो help । कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो कर दोनाया नहीं हो क्वाश खेफ़ार ही, कि अज़ झाला है